जय श्री कृष्णा दोस्तों, BS Sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, मार्गशीर्ष मास में पड़ने वाली संकष्टी चतुर्थी का बहुत अधिक महत्व है। इसे गणाधिप संकष्टी के नाम से जाना जाता है और इस बार ये संकष्टी चतुर्थी शनिवार के दिन पड़ रही है। बहुत ही शुभ संयोग बना हुआ है। इस दिन अगर आप उपाय करते हैं तो यकीन मानिए आपको निश्चित ही संतान सुख की प्राप्ति होती है, क्योंकि संकष्टी का अर्थ ही होता है संकटों को हरने वाली। और गणेश जी प्रथम पूज्य हैं, विघ्न हर्ता है, रिद्धि सिद्धि के दाता है और शुभ लाभ इनके पुत्र हैं। इनका पूजन करने से हर कार्य में सफलता मिलती है।
जिन भी बहनों को देखिए कई साल हो गए संतान की प्राप्ति नहीं हो रही और जिन भी बहनों को देखिए मासिक धर्म ठीक नहीं आता या पीरियड सही नहीं आते, तो उनको ये उपाय अवश्य ही करना चाहिए।
इस बार संकष्टी चतुर्थी शनिवार के दिन पड़ रही है।
बहुत ही शुभ संयोग है, क्योंकि देखिए इस दिन शनिवार का दिन भी है, जो कि श्री हरि भगवान का दिन माना जाता है। पीपल में सभी देवों का वास माना जाता है। त्रिदेवों का वास होने से अगर इस दिन पीपल की पूजा की जाती है तो आपको हर तरह के तंत्र मंत्र कैसी भी दोष हो उससे मुक्ति अवश्य ही मिलती है। दोस्तों, आज हम आपको दो उपाय ऐसे बता रहे हैं, एक तो गणेश जी का उपाय है और एक आपको पीपल का उपाय अवश्य ही करना है। जिन भी बहनों को देखिए संतान की प्राप्ति नहीं हो रही और जिनको मासिक धर्म भी ठीक नहीं आ रहा, तो उनको ये दोनों उपाय अवश्य ही करने चाहिए। दोस्तों, उसकी जानकारी देने से पहले जो पहली बार मेरी वीडियो को सुन रहे हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल आइकन को दबा दें, जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, संकष्टी चतुर्थी बहुत ही श्रेष्ठ माने जाते हैं। इस दिन गणेश जी की पूजा करने से आपकी सारी विपदाओं को हर लेते हैं। देखिए, घर में अगर नकारात्मक प्रभाव होता है तो वो भी दूर हो जाता है और व्यक्ति के जितने भी संकट होते हैं उनको वो हर लेते हैं। दोस्तों, संकष्टी चतुर्थी का अर्थ ही ये होता है संकटों को हरने वाली। तो आप इस दिन गणेश जी का पूजन अवश्य ही करें। जो भी व्यक्ति देखिए पूरी विधि विधान से गणेश जी का श्रद्धा से पूजन करता है, उसकी मनोकामना अति शीघ्र पूरी होती है। दोस्तों, आज उसी की हम जानकारी दे रहे हैं। तो दोस्तों, इस दिन संकष्टी चतुर्थी के दिन आप सुबह स्नान करके गणेश जी का पूजन अवश्य ही करें। आप अपने ही घर में गणेश जी की तस्वीर है, मूर्ति है, तो उसको पूरब दिशा में रखकर चौकी को उस पर लाल कपड़ा या पीला कपड़ा बिछाकर गणेश जी को स्थापित करें, उनका पूजन करें, उनको सिंदूर, चंदन, अक्षत अवश्य ही लगाएं। साथ ही दोस्तों, जो हमने उपाय बताया है वो अवश्य ही करना है। आपको देखिए पीपल के 7 पत्ते लेने हैं, उनको धोकर उनको चिकनी साइड आपको उस पर ओम या गण, ओम या गण लिखकर आपको गणेश जी को कलावे से, देखिए कलावे से आपको उन सातों पत्तों की माला बनाकर गणेश जी को पहनानी है। इस तरह से आपको गणेश जी का पूजन करना है। साथ ही दोस्तों, आपको एक पीपल का पत्ता और लेना है और उस पीपल के पत्ते पर आपको सिंदूर यानी कुमकुम, जो लाल सिंदूर होता है या जिससे आपने ओम लिखा है पीपल के पत्ते पर, उसी से आपको उस पर स्वास्तिक बनाना है। और आपको एक मुट्ठी चावल ले ले और उनको एक कटोरी में रखें और गणेश जी का पूजन करें और गणेश जी के आगे एक दीपक जलाकर उस पीपल के पत्ते को जिस पर आपने स्वास्तिक बनाया है वो गणेश जी के आगे रखें और जो आपने चावल लिए हैं उसमें से आपको एक चावल का दाना लेना है और ओम पार्वती प्रिय नंदनाय नमः, ओम पार्वती प्रिय नंदनाय नमः कहते हुए उस चावल के दाने को आपको पीपल के पत्ते के ऊपर चढ़ा देना है। ऐसा दोस्तों आपको 108 बार करना है। देखना आपकी मनोकामना अति शीघ्र पूरी होगी। बस आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जो आपने चावल लिए हैं वो टूटे हुए नहीं होने चाहिए। दोस्तों गणेश जी को अक्षत अति प्रिय है, तो आपको पीपल के पत्ते पर 108 चावल के दाने ओम पार्वती प्रिय नंदनाय कहते हुए अर्पित करना है। यानी एक दाना हाथ में लेना है और इस मंत्र का उच्चारण करना है और पीपल के पत्ते पर आपको चढ़ा देना है जिस पर आपने स्वास्तिक बनाया है। और साथ ही आपको 7 पीपल के पत्तों पर ओम या गण लिखकर गणेश जी को माला बनाकर पहनानी है। इस तरह से आपको गणेश जी का पूजन अवश्य ही करना है। आप अपनी इच्छा अनुसार गणेश जी को कुछ भी अर्पित कर सकते हैं, लेकिन कुछ मीठे का भोग अवश्य ही लगाएं। चाहे आप घर में ही हलवा बना लें, कोई भी वस्तु बनाकर गणेश जी को भोग अवश्य ही लगाएं। साथ ही दोस्तों देखिए शनिवार का दिन है, तो इस दिन आपको पीपल का पूजन अवश्य ही करना चाहिए। आपको देखिए एक तांबे का या पीतल का लोटा ले लें, उसमें शुद्ध जल भरें और थोड़ा सा उसमें कच्चा दूध डालें और साथ ही रोली, अक्षत और आपको गुड़ डालना है। कुछ मीठा डाल सकते हैं, चीनी भी डाल सकते हैं। साथ ही आपको देखिए दोस्तों इस दिन क्या ध्यान रखना है कि इसमें आपको थोड़ा सा बिल्कुल 2-3 ड्रॉप आपको सरसों के तेल की डालनी है और थोड़े से आपको काले तिल डालने हैं। इस तरह से जो सामग्री हमने बताई है वो डालकर आपको पीपल पर जल अवश्य ही अर्पित करना है। दोस्तों इस तरह से अगर आप पीपल पर जल अर्पित करते हैं तो कोई भी कैसा भी रुकावट हो वो दूर होती है। कितने भी हमारे चाहे कोख बंदी हो, चाहे कैसा भी दोष हो, वो अवश्य ही दूर होता है। तो इस तरह से आप पीपल पर जल अवश्य ही चढ़ाएं और वहां पर आपको एक दीपक अवश्य ही जलाना है। दोस्तों इस दिन देखिए पीपल पर त्रिदेवों का वास माना जाता है, माता लक्ष्मी का वास माना जाता है। तो इस तरह से आपको वहां पर दीपक जलाना है और पीपल देवता से प्रार्थना करनी है अपने संतान प्राप्ति के लिए। जो भी रुकावट आ रही है उसके लिए आपको प्रार्थना अवश्य ही करनी है। दोस्तों ये दोनों ही उपाय आपको जरूर करने हैं। इस दिन बहुत ही श्रेष्ठ योग बना हुआ है। देखिए संकष्टी चतुर्थी बहुत ही श्रेष्ठ मानी जाती है और इस दिन आपको देखिए गणेश जी से भी पूरे श्रद्धा से उनसे प्रार्थना करनी है और अपनी मनोकामना बोलनी है कि हे गणेश जी, आप प्रथम पूज्य हैं, रिद्धि सिद्धि के दाता हैं, शुभ लाभ आपके पुत्र हैं, मुझे भी एक संतान या एक पुत्र की प्राप्ति का आशीर्वाद दें। इस तरह से आप अपनी मनोकामना अवश्य ही बोले, चाहे संतान की इच्छा है, चाहे पुत्र की कामना है, तो इस तरह से आपको गणेश जी से प्रार्थना अवश्य ही करनी है। और दोस्तों, जो मैंने उपाय बताया है, दोनों ही उपाय आपको अवश्य ही करने हैं, तो देखना आपकी मनोकामना अति शीघ्र पूरी होगी। दोस्तों, गणेश जी बहुत ही शीघ्र प्रसन्न हो जाते हैं और जो भी संकष्टी चतुर्थी के दिन इनका पूजन करता है तो निश्चित ही उसकी मनोकामना पूरी होती है। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक अवश्य ही करें। अगर आपको कुछ समझ ना आया हो तो आप कमेंट करके भी मुझसे पूछ सकते हैं। आप सभी को।